मैट्रिक परीक्षा का आयोजन इंटरमीडिएट के ठीक बाद किया गया था। इसके साथ साथ और भी ऐसे कई प्रकार के प्रयोग इस बार किए गए जिसका परिणाम परीक्षा हॉल में देखने को मिला है।
Bihar board matric result 2024 का टूट गया पांच सालों का पिछला रिकॉर्ड। जी हां, Bihar board बिल्कुल स्पीड में यहां पे रिजल्ट जांच करने जा रही है और रिजल्ट का पासिंग परसेंटेज देखते हुए सभी सालों से बेहतर रिजल्ट जो है वो इस बार बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का मैट्रिक का होने जा रहा है। तो बिल्कुल ध्यान से पूरी खुशखबरी देखिएगा कि आप लोग का मैट्रिक रिजल्ट किस दिन जारी होने जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे आपका Objective की कॉपी जांच समाप्त करके Objective का आंसर जो है वो जारी कर दिया है। वो सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में कि फाइनल रिजल्ट जो है वो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जारी करने जा रही है, उसमें जो लघु और दीर्घ उत्तरीय में कितने मार्क्स मिले हैं, क्योंकि Objective का जब आंसर की यहाँ पे जारी किया गया है तो उसका आप लोग को पता चल गया है कितने नंबर मिल रहे हैं। इसी वीडियो में आपको Objective का कैसे डाउनलोड करना है वो भी मैं बता दूंगा बीच में, लेकिन यहां पे जान लीजिए मेन जो आपका सब्जेक्ट का नंबर मिल रहा है सब्जेक्टिव में, जो कि आपका लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय में है, उसमें जो नंबर मिल रहे हैं वो भी जबरदस्त तरीके से यहां पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा बताया गया है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में बताई जा रही है, तो फटाफट सभी को शेयर कर दें ताकि सभी दोस्तों तक सही जानकारी मिल सके। और चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करके फटाफट शेयर कर दें अपने दोस्तों को। तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा एक एक अपडेट क्या बताया गया है मैट्रिक रिजल्ट 2024 के लिए। जिस तरह से इंटर का रिजल्ट फास्ट तैयार हो रहा है, उसी तरीके से एक तरफा Bihar Board मैट्रिक का रिजल्ट भी बिल्कुल स्पीड के साथ तैयार कर रही है। इसी का नतीजा है कि Objective कॉपी जांच समाप्त करके Objective का आंसर की बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जारी कर दी और उसके लिए छात्र को दो से तीन दिन का समय भी दे दी कि अगर आप अपना मार्क्स बढ़ाना चाहते हैं तो आप अपना मार्क्स बढ़ा सकते हैं। यानी कि आपको लगता है कि मेरे Objective में कम नंबर मिले हैं तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यहां पे मार्क्स बढ़ाने का भी मौका यहां पे दी है। तो कैसे बढ़ाना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। और साथ ही साथ जो दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय में जो आपको नंबर मिल रहे हैं उसमें आपको कितना नंबर मिला है ये भी मैं यहां पे आपको बताने जा रहा हूं। इस वीडियो में पूरी जानकारी दी जा रही है। तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके चलते हैं, जहां से आपको यह बता दें कि आपके Objective में कितने मार्क्स मिले हैं, कितना नंबर आपको यहां पे मिला है, पहले यह देख लीजिए Objective का, फिर सब्जेक्टिव, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय इसी वीडियो में बताने जा रहा हूं। और फाइनल जो रिजल्ट का Date बताया गया है वो भी बता रहे हैं। फर्स्ट डिवीजन को बोला गया है पंद्रह हजार और सेकेंड डिवीजन को दस हजार, वो कैसे मिलेगा वो सब कुछ इस वीडियो में, तो ध्यान से थोड़ा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा, पूरा वीडियो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप यहां पे देख लीजिए ताकि जबरदस्त खुशखबरी आपको मिल सके और आपका मूड बिल्कुल एकदम चेहरे पर स्माइल आ जाएगी। बहुत जबरदस्त अपडेट जारी किया गया है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा। तो सीधे मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको लेकर चल रहा हूं। पर आपको कितना मिला है, किस छात्र को कितना मिला है, अपना खुद का नंबर देखने के लिए मैं सीधे आपको अब बिहार नोटिसेस डॉट इन पे लेके चलता हूं। आप ध्यान से यहां से थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना, क्योंकि आगे आपको लॉन्ग आंसर और शॉर्ट आंसर में कितना नंबर मिला है वो भी मैं आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पे पहले में जो आपको दिख रहा है, ठीक है, ऑफिशियल जो Objective दिया गया है उस पर आपको क्लिक करना है। लेकिन यहां पे बहुत सारे छात्र जो है वो चेक नहीं कर पाए कि उतना उनको कितना नंबर मिला है, ठीक है। आपको खुद का चेक करना है। तो खुद का चेक करने के लिए देखिए सभी सब्जेक्ट का Hindi first sitting, second sitting, यानी संस्कृत भी देखिएगा तो फर्स्ट सिटिंग सेकेंड सिटिंग दोनों का दिया है, साइंस का भी दिया है, मैथ का भी दिया है दोनों सिटिंग का, और यहाँ पे देख सकते हैं सोशल साइंस का भी दोनों सिटिंग का मिलेगा, इंग्लिश का भी दोनों सिटिंग, उर्दू का भी दोनों सीटिंग का दिया गया है। तो जिसका भी आपको देखना है, सबसे पहले एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे सीधे आपको हिंदी के फर्स्ट सीटिंग पे लेके चलता हूँ। तो जब आप हिंदी का फर्स्ट सीटिंग पे लेके चलिएगा तो आपको डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो ये डाउनलोड हो गया। मैं यहाँ पे पीडीएफ फाइल में यहाँ पे क्लिक करता हूँ। आपको जो डाउनलोड करना है इस तरीके से आप डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको अपना सेट कोड दिखेगा कि आपको जो है वो यहाँ पे मिला लेना है। जो फर्स्ट सीटिंग वाले हैं तो फर्स्ट सीटिंग वाले इस तरीके से मिला लेंगे कि आपके सेट कोड, जैसे किसी का सेट कोड ए है तो आपको मिला लेना है कि सेट कोड ए है तो सेट कोड ए में आपको कितना सही हुआ, जितना सही हुआ उतना ही नंबर आपको जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यहाँ पे देगी। तो ये तो हो गया Objective का। लेकिन अगर आपको सर मन है कि मेरा मार्क्स बढ़ना चाहिए, मन मुताबिक मार्क्स नहीं मिला है, इसी तरीके से आप सभी सब्जेक्ट का डाउनलोड करके मिला लेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे आपको मार्क्स कैसे बढ़ाना है वो यहाँ पे दे, देख लीजिए। साफ साफ बोला गया है कि आप मिला लीजिए और कितना मार्क्स आ रहा है, उसके बाद आपको लगता है कि आंसर गलत है तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी यहाँ पे समझ लीजिए। अब बताने जा रहा हूं कि सब्जेक्टिव में कितना नंबर मिला है। अब देखिए यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आपके लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में आपको कितने नंबर मिले हैं, जिसका छात्रों का इंतजार था कि सर कैसे पता चलेगा कि जो मैं लघु उत्तरीय बना के आया हूं, दीर्घ उत्तरीय बना के आया हूं। किसी का कहना है कि सर मैं पूरा बना के नहीं आया हूं, कोई पूरा आंसर नहीं दिया है, कोई थोड़ा सा आंसर दिया है, जहां तक याद था उतना ही लिखा, पूरा नहीं लिख पाया। तो कुछ छात्र ऐसे जो थे जिन्हें आंसर नहीं आया था तो खुद से बनाकर आंसर कर दिए, उन सभी को आखिर कितने मार्क्स मिले हैं तो ये यहाँ पे जान लीजिए। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि मार्क्स जो है सभी को मिले हैं, यानी कि जो छात्र जो है आधा उत्तर लिखकर छोड़ दिया था उसे भी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा नंबर दिया गया है, और जो पूरा लिखा था उसे नंबर तो मिला ही है। अब देखिए यहाँ पे नंबर कितना मिला है ये जान लीजिए। अगर आपने स्टेप वाइज मार्किंग का ध्यान रखा है तो आपको जो है स्टेप वाइज मार्किंग का नंबर जो है वो दिया गया है, और अगर आप पूरा आंसर सही लिखे तो फुल मार्क्स मिला है, किसी तरह की कटौती नहीं की गई है। जहां तक जिनका कम नंबर हो रहा था, एक दो जो क्रॉस लग रहा था उन्हें ग्रेस मार्क्स देकर पास भी किया गया है। और जिनकी राइटिंग अच्छी थी, भले उन्होंने आंसर पूरा नहीं लिखा है तो उन्हें बोनस मार्क्स भी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति दे दी है। यानी इस तरीके से इस बार का रिजल्ट जो है पिछले पांच सालों का जो रिजल्ट लगातार बिहार विद्यालय मैट्रिक का दे रही है उससे अच्छा यहां पे देखने को मिल रहा है। और इसी को देखते हुए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति इस बार जो है प्रथम श्रेणी को पंद्रह हजार तक की राशि जो है वो देने का विचार कर रही है। और द्वितीय श्रेणी में सभी जाति को नहीं, द्वितीय श्रेणी में केवल अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को दस हजार रुपये देगी। यानी प्रथम श्रेणी में लड़का लड़की सबको मिलेगा, चाहे आप किसी भी जाति के हैं, लेकिन अगर सेकेंड डिवीजन आता है तो उसमें आपको अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को लड़का और लड़कियों को दस हजार रुपये देने का विचार बना रही है, जो कि पहले जो दिया जाता था दस हजार प्रथम श्रेणी को और द्वितीय श्रेणी के पहले सात हजार रुपये राशि दी जाती थी। लेकिन इस बार रिकॉर्ड तोड़ रिजल्ट है, इसलिए यहां पे राशि जो है बढ़ाया जा रहा है, जैसा इंटर में आपको एक साल पहले बढ़ाया गया था। तो जबरदस्त अपडेट। अब यहां पे हम बात करें रिजल्ट कब जारी हो रहा है, तो रिजल्ट के लिए बोला गया है कि आपका 29 मार्च तक हर हाल में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति मैट्रिक का रिजल्ट जारी कर देगी, क्योंकि Objective कॉपी जांच पूरी हो गई है, सब्जेक्टिव कॉपी की जांच चल रही है और उसके बाद टॉपर का आपका मैट्रिक का भी टॉपर वेरिफिकेशन होगा और इंटर का रिजल्ट आपका 20 तारीख तक आ रहा है और उसके आपके 8 से 9 दिन बाद यानी 29 मार्च तक हर हाल में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति आपका मैट्रिक का रिजल्ट जारी कर देगी। तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं आपको क्या लगता है कि इस बार मैट्रिक में आपके कितने नंबर आएंगे, कितने बच्चे 300 से ज़्यादा उम्मीद रखे हैं, कितने बच्चे 400 से ज़्यादा उम्मीद रखे हैं। तो जो भी आपको लग रहा है कॉमेंट जरूर कीजिएगा और आप सभी को ऑल the best result के लिए सभी का रिजल्ट शानदार आए और वीडियो शेयर कर दीजिए। लगातार अपडेट के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है व्हाट्सएप और टेलीग्राम का जरूर से ज्वाइन कीजिए ताकि bihar board की हर अपडेट सबसे पहले आपको पहुंचती रहे। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thanks for watching this video. Video को शेयर जरूर करें।